असलाम लेको एवरिवन मेरा नाम असद है और आज का यह वीडियो लेस्ट एक्समेल की टिटोरियल सीरीज का पार्ट नमर थर्ड है तो इस पार्ट को देखने से पहले आप मेक्शूर कर लेंगे आपने इसके पिछले फ़ले पार्ट सारे के सारे देखिए हैं ओके तो आज के टॉपिक है वो XSLT है XSLT बिसिकली एक स्टाइल चीट है जिसे XML के लिए इस्टमाल किया जाता है जिस तरह से हम CSS को HTML के लिए इस्टमाल करते हैं इसी तरह से XSLT को XML के लिए इस्टमाल किया जाता है अगर आप XSLT और CSS का comparison करते हैं तो XSLT comparatively ज्यादा powerful है ज् इसमें loop available है और उसके लब उसके बाद इसमें conditional statements भी available है furthermore XSLT की मदद से हम XML के document को किसी दूसरी form में transform कर सकते हैं या फिर XML के document को किसी HTML के document में transform कर सकते हैं इस lesson में आगे move करते हैं और जो code यहां पर text editor पर आपको नजर आ रहा है यह वो ही code है जो कि मैंने सबसे पहले lesson में use किया था और इसी code को आगे लिके चलते हैं जैसे कि मैंने बताया है कि हम XSLT discuss करने जा रहे हैं तो XSLT के लिए मुझे यहां पे एक नई style sheet बनाना पड़ेगी एक new file बनाना पड़ेगी तो file में create कर लेता हूँ इस file को मैं कोई नाम दे देता हूँ लेकिन याद रखें इस file का जो इस file की जो extension है वो different होगी वो .css नहीं होगी वो .xsl होगी style.xsl इसको ने save कर दिया अब save करने के लिए जो यहां पे यह जो XML file है इसके elements के लिए मैं यहां पर code लिखता हूँ जो सबसे पहली line है वो basically xml का version है 1.0 encoding utf-8 ओके right now यहां पर अगर आप देखते हैं तो यहां भी आपको namespaces नदर आ रही हैं तो इस इस part को ज्यादा simple रखने के लिए मैं namespaces को remove कर देता हूँ उसके बाद फिर मैं यह example namespaces के साथ करूँ तो के namespaces को remove कर दिया और यहां पर यह namespaces अभी available है तो इनको just find करता हूँ और replace कर देता हूँ जो बी वाली आ रही है उनको भी replace कर देता हूँ पर्फेक्ट अब मैं जो style sheet 20 file है मैं उस पर जाता हूँ जो next line है उसमें मुझे लिखना होका xsl xsl एक namespace है style sheet उसके बाद version version 1.0 और उसके बाद जो यह इस जगह पर जो मैंने xsl लिखा है जब मैं आपको उता है कि नेम स्पेस है तो नेम स्पेस डिपेंड करता है आप या आप नेम स्पेस का कोई भी नाम रख सकते हैं A B C D E F कोई भी string आप चूज़ कर सकते हैं अब इस नेम स्पेस को में define कर देता हूं xml ns colon xsl equals to अब यहां भी मुझे url देना पड़ेगी वो url क्या है http colon double forward slash www.w3.org forward slash 1999 forward slash xsl forward slash transform यह actually opening tag है अब इसका closing tag भी required है तो आपको पता है xml एक strict language है तो उसके लिए आपका अगर एक element अगर आपने कोई element लिख है उसका opening tag है तो उसका closing tag भी होना चाहिए यह मैंने इसको close भी कर दिया यह जो असल में name space है वो इस url से belong करती है तो last time मैं आपको बताया था जब आप अपनी name spaceses define कर रहे होते हैं उसमें जो आप url अगर use करते हैं तो url ज़रूरी नहीं है कि कोई proper url हो I mean वो एक incorrect url भी हो सकती है कोई fake url भी हो सकती है ज़रूरी नहीं कि आपको true url ही use करेगे तो यह basically एक true url है जो मैं name space use कर रहा हूँ और वो इस url से belong करती है क्योंकि मैंने elements को transform करना है तो मुझे इस url की ज़रूरत है इस name space की ज़रूरत है हमेशे एक चीज़ याद रखें जब भी आप xml से html में उसको transform कर रहे होते हैं तो उसके लिए आपको template यूज करना पड़ता है एक इस में जाके हम template यूज करते हैं और वो template फिर html पर apply करते है lesson का sign xsl colon template एक इसमें मैं attribute यूज कर रहा हूँ जिसका नाम match है match basically क्या है यहां पर path expressions को use किया जाता है उन path expressions की base पे हम specific elements को target करते हैं जैसे for example मेरे पास यह root element है उसके बाद यह user है उसके बाद first name है और last name है तो मैंने अगर किसी element को target करना है तो मैं specific path follow करूँगा मुझे person को target person data को target करना पड़ेगा फिर मुझे user को करना पड़ेगा उसके बाद ही जाके f name accessible होगा otherwise मैं इसको access नहीं कर सकूँगा अभी path expression की दरव आते हैं तो जो access lt है वो x path यूज़ करता है इस purpose के लिए x path क्या है xml path language और xml path language path expressions को यूज़ करती है elements को ढूणने के लिए चलिए मैं फिलहाल इसको remove कर देता हूँ और जो यह opening tag है इसका closing tag लिख देता हूँ style sheet इसका closing tag नहीं है इसका closing tag template है इसको close कर दिया अब इसके अंदर आके यहां पर मैं html लिखता हूँ html उसका closing tag आ गया उसके बाद head tag head का closing tag आ गया head के नजर title आ गया और यहां पर body आ गई यह body will apart आ गया यहां पर आपके जहें में आ सकता है कि हम html क्यों use कर रहे हैं तो first tutorial में मैंने जैसे explain किया था html को basically इस्तमाल किया जाता है वेब पेज को structure करने के लिए यानि कि हमारे वेब पेज पर जितने भी contents आ रहे होते हैं वो html की मदद से उनको structure किया जाता है और html को browser understand करता है browser html को parse करता है और parse करने के बाद उसमें content है वो browser में दिखा देता है इसलिए उसको यहां पर यूज किया जाए तो मेरे पास जो information यहां पर available है इसको मैं html के अंदर दिखाना चाहरा हूँ ओके जो path expression में यहां पर यूज करूं मैंने forward slash यूज किया है इसका में दोकमेंट की रूट पर हूँ यहां से start हो रहा है और नीचे जाके end हो रहा है तो इस time मैं इसके विल्कुल start पर हूँ उसके बाद जो body वाला part है यहां पर मैं कोई content display करता हूँ xsl value of select हमेशा एक चीज याद रखें यह self-inclosing tag है जो इसना की tags आते हैं जो कि एक single tag होता है xshtml के इंदे रहते वे उनको भी close करना पड़ता है अदर वेसे error आता है तो यह देखें end में मैंने space add करने के बाद forward slash लगा दिया तो अब यह tag बिल्कुल valid है अगर html5 में आप काम कर रहे होंगे यह html के किसी भी version में काम कर रहे होंगे तो उसमें html इन चीजों का mind नहीं करता लेकिन जो xhtml है वो एक strict version है html का तो उसमें इन चीजों की take care करना पड़ती है closing tag मिसना हो और आपके जो elements हैं वो case sensitive भी होते हैं और जो select वाला part है यहां पर अब मैं path expression लिखता हूँ path expression क्या होगी मैंने person data को target करना है उसके बाद user को target करना है और उसके बाद f name को target करना है तो यह मैं कैसे लिखूंगा यहां पर लिखके देख लेते हैं person data forward slash user forward slash f name इस तरह से मैं इसको tag रिख रहूंगा मैं यहां पर इसको paste कर दिया पेस्ट करने के बाद जो इसका result है उसको ब्राउजर में देखते है refresh अभी तक यहां पर result नहीं है उपर जो message आ रहे है उसको read करते हैं this xml file does not appear to have any style information associated with it अब यहां पर issue आ रहा है issue यह आ रहा है कि जो style sheet है उसको मैं reference करना न भूल गया हूं उसका reference इस document में include करना भूल गया पैने कोने के जरूरत नहीं है कोई भी error message आता है उसको अच्छे थी किसे read करें उसको understand करने कोशिश करें मुस्ति जो error messages होते हैं उनके अंदर ही explain किया वह उता है यह error किस वज़ा से है तो errors को understand करना काफी important है यह देखें मैं XML पर आ गया लेकिन यहां पर मुझे कोई ऐसी line नहीं नज़र आ रही जिसमें मुझे नज़र आ रहा हूं कि मैंने style sheet बनाई xslt उसको बनी यहां पे include करवा है अब मैं उसको include करवा लेता हूं lesson का sign question mark xml style sheet type text forward slash xsl क्योंकि वो xsl file है extensible मुझे यह word proper बोला नहीं जा था extensible style sheet language यह अब बोला गया xsl stand करता है extensible style sheet language और यहां पे मुझे उसकी url भी देना पड़ेगी उसका reference include करवाना होगा उसके लिए मुझे file का नाम लिखना पड़ेगा style.xsl मैंने successfully जो style sheet थी उसको यहां पे reference करवा दिया अब अगर मैं page refresh करता हूँ तो यह देखें मैंने asad को successfully target कर दिया मैंने first name print करवा दिया इसी तरह से अगर मैं last name print करवाना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं इसको l name कर दूँगा l name क्यों करूँगा क्योंकि जो last name है उस element के नाम l name है browser में देखते हैं अगर मैं refresh करता हूँ तो यह देखें last name आ गया तो देखें कितना easy है easily मैंने जो specific elements उनको target किया और display करवा दिया ओके next step मैं चाहता हूँ कि जो information display हो रही है यह table की शेकल में display हो जाए बिल्कुल इसको table की शेकल में convert किया जा सकता है इसको table की शेकल में कैसे convert कर सकते हैं अब उसरफ आते हैं body के अंदर जाके मैं एक table बना लेता हूँ एक table आ गया table की first row आ गई table की जो first row है उसमें तीन कॉलम्स आ जा जेंगे तीन कॉलम्स कौन-कौन से जिस सबसे पहला कॉलम है वो id है उसके बाद जो second कॉलम है वो first name है फिर last name है फिर email address है यानि इसमें चार कॉलम required होंगे table head टाइप नहीं कर पा रहा हूँ इसको मैं three more times paste कर देता हूँ paste paste and one more time paste सबसे पहले id और उसके बाद first name last name उसके बाद email यह table वाला part आ गया इस table को style भी किया जा सकता है कहने के मतलब यह कि मैं इसके साथ को style sheet भी associate कर सकता हूँ और जब मैं HTML में काम कर रहा हूँ तो obviously HTML के लिए मुझे CSS required होगी तो मैं internal style sheet use कर लेता हूँ style type text forward slash css यहां भी आकर मैं table को style कर लेता हूँ मैंने table को target किया table को target कर लेने के बाद इसके जो width है उसको 800 pixels कर दिया border solid 1 pixel और उसके बाद बादि कर लें we इसके बाट td light gray और one pixel चले इसको ब्राउजर में देखते हैं कि क्या अभी तक code प्रॉपर काम कर रहा है refresh और यह देखें successfully मेरे पास तीन कॉलम्स बन गए अब इन कॉलम्स के अंदर associated जो information है उसको display करवाना है उसको display कैसे करवाया जा सकता है अब उसकी तरफ आते है यहाँ वे एक और मैं table row create कर लेता हूँ और table row create करने के बाद मुझे इसमें कुछ दूसरे कॉलम्स required होंगे जिन में data आ रहा होगा उसके पहला कॉलम्स यह आ गया इसको copy करके तीन दमाँ paste कर लेता हूँ पेस्ट पेस्ट एड बेस्ट अजसे टाइम मैं इसी लाइन को कॉपी कर लेता हूँ यहां से कट करके पेस्ट कर देता हूँ पेस्ट इसको close कर दिया और टीडी इसके आगया आगया परफेक्ट हो गया इसी को copy करके आगया आगया थे तीन द फेस्ट कर दिता हूँ हर्ण फेस्ट है यहां पे सबसे पहले अगर इस पाट प्र थो सबसे पहले आइड को cultures क्यूंत प्र एका अदिक कैसे अजाता है उसका सिंटेक्स सोौना सथ और इफ्रिफरेंट है उसका syntax क्या है आप यहां पर लिखेंगे add-the-rate का sign उसके बद id add-the-rate का sign और आपके attribute का नाम आएगा, attribute का नाम क्या है? आईडी और उसके बाद यहां पर first name आजएगा, fname, next line पर last name और सबसे last line में email आजएगा email चले हम इसके browser में देखते है refresh, यह देखे successfully information यहां पर आ गई, जो email वाला पार्ट है वो properly display नहीं हो रहा है उसको देख लेते हैं उसमें मैंने canvas रिक ही है, मैंने mail लिख दिया, email आएगा यहां पर, email, refresh और यह देखे successfully email भी आ गया और एक interesting चीज़ यह है, यहां पर अगर मैं right click करता हूँ और मैं page source को view करता हूँ, तो मुझे यहां पर XML फाइल लजर आ रही है यहां पर HTML लजर नहीं आ रही है, लेकिन जो document है, वो HTML में transform हो चुक है इसमें जो मैंने path expressions को use की है, अगर आप उसमें confused है, और अगर आपको उस related कोई help चाहिए, अगर मैं available नहीं होता, तो मैं आपको suggest करूँगा, कि W3 school को visit करें इसमें जो tutorial है, मैं आपको directly उसमें लिए चलता हूँ, xpath यह देखें, xpath इंट्रो, xpath इंट्रो पर मैं जैसे ही click करता हूँ, बलकि मुझे syntax पर जाना मूने जा, xpath के syntax पर मैं जैसे ही click किया, तो यहां में देखें कुछ expressions को जैना आ रही है, जैसे पहली expression है, वो node name है, node किसको कहते है, node एक element को कहते है, जैसे for example, यहां पर percent data यह एक node है, id यह attribute है, इसको भी node का अजासत है, user भी एक node है, अगर आपने कुछ specific node को display करवाने हैं, आप उस node का नाम लिखते थे, और वो node display हो जाती है, उसके बाद जो forward slash है, इसका मतलब होता है select from the root node, double forward slash का मतलब होता है select nodes in the document from the current node that match the selection number no matter where they are, अगर आप double forward slash लगाते हैं और उसके बाद किसी node का नाम लिखते थे, तो यह matter नहीं करता कि वो nodes कहां पर पढ़ी है उस document पे, वो सारी की सारी nodes match हो जो जोड़ेंगे result में आ लगी, उसके बाद यह period का साइन है, यानि के dot operator, इसका मतलब होता है select the current node, उसके बाद अगर आप double dot की बात करते हैं, double period के sign की बात करते हैं, full stop की बात करते हैं, तो इसका मतलब होता है select the parent of the current node, तो आप अगर CSS यूज़ करते हैं, तो आपको उसमें idea होगा, अगर आप current directory में हैं, अगर आप double dot यूज़ कर लेते हैं, उसका मतलब होता है previous directory, जिस directory में अभी आप available हैं, apply होता है, यहां पर child और parent की बात हो रही है, parent container होता है, child उस container के अंदर आ रहा होता है, same rule वो ही है, attribute को मैंने select किया था, add, direct कर sign लगा के, और उन्होंने नीचे कुछ further examples की में हैं, यह देखें, ओके, इतना काम तो कर लिया, अभी तक जो मैंने आपके से चीज़ें discuss की हैं, मैंने template को discuss किया, मैंने value off को discuss कर लिया, मैंने भी loop को discuss में किया, अब loop को देख लिए, लूप की तरफ आते हैं, लूप की तरफ आके, यह सारे का सारा code मैं remove कर देता हूँ, अब बलकि code मुझे लिखा रहने दिना मुड़ेगा, जितनी बार loop चलेगा, नीचे एक new row create हो जाएगी, इसका मतलब यह है, XSL, for each, और उसके बाद select, select के अंदर फिर से path expression आ लेगी, जो for each loop है, उसका opening tag आ गया, अब मुझे उसका closing tag भी लिखना बढ़ेगा, तो closing tag लिखने के लिए, जो नीचे row है, मैं उससे बाहर चला जाता हूँ, for each loop, हमेशे याद रखें, कभी भी इसमें भूले मद, आपने कोई opening tag लिखने, उसका closing tag भी लाजमी लिखने, यह तो कोई, आपको error नजर भी नहीं आएग, और आपका document proper display नहीं होगा, आपके तो यहाँ पर अब मैं basically, यह वाला जो URL का part है, इसको निकाल लेता हूँ, और यहाँ पर लिखता हूँ, user, अगर मैं page refresh करता हूँ, तो देखें, मेरे बास id 1 भी आ गई, 2 भी आ गई, 3 भी आ गई, 4 भी आ गई, और अगर मैं अपने document पर वाफिस जाता हूँ, जो कि xml का document है, वहाँ पर लेकिए id क्या क्या आ रही है, 1, 2, 3, 4, just to make sure कि यह proper काम कर रहे के नहीं, मैं 4 की जगह पे 444 लिखतेता हूँ, तो 444 पेज पे नजर आना चाहिए, अगर यह proper काम कर रहा है, refresh, और यह देखें, 444 आ गया, चले, अब जो बाकी की elements हैं, मैं उनको भी access कर लेता हूँ, यह पूरे का पूरा path remove होजएगा, पूरा path इसलिए remove होजएगा, क्योंकि यह वाला जो path है, वो loop use कर रहा है, loop iterate कर रहा है इस path कर रहा है, इसको बार पर चेक कर रहा है, और हर दोफा, हर loop की हर iteration पे उसको निया data मिल रहा है, इसलिए मैं इस path को remove कर देता हूँ, इसको भी remove कर देता हूँ, और इसको भी remove कर देता हूँ, code throda से compact हो गया, save कर लिया, save करने के बाद अगर मैं refresh करता हूँ, तो यह देखें, successfully यहाँ पर data आपको नदर आ गया, चलेंब वापिस आते हैं, वापिस आ जाने के बाद, अगर मैं W3School की website पर जाता हूँ, तो वहाँ पर कुछ चीज़ें और भी available हैं, value of for each को भी देख लिया, for each की बाद sort, आप अपने records को sort भी कर सकते हैं, sort कैसे किया जाता है, यह उसका syntax है, xsl sort select, किस column की base पे, यानि किस value की base पे, आप उसको, इसको value नहीं कहेंग, इसको column कह लेंग, आप किस column की base पे आप अपना data sort करना चारा है, वापिस आते हैं, मेरे पास एक column आ रहा है ID के नाम से, एक आ रहा है First Name के नाम से, एक आ रहा है Last Name के नाम से, और एक Email के नाम से, वापिस आते हैं, आप इसको sort भी कर लेता हूँ, sort, यहाँ पर select करना पड़ेगा, select, यहाँ पर मैं ID लिख देता हूँ, यहाँ पर note करें, जो sort वाला tag है, यह खुद से, opening tag और खुद ही से closing tag है, इसे self-inclosing tag करते हैं, यह loop की तरह नहीं है, कि opening tag उपर आ रहा है, और closing tag नीचे आ रहा है, यह एक ही line में लिखा जाता है, refresh, यह sending order में आ रहा है, अगर मैं इसको descending order में करना चाता हूँ, तो उसके लिए कुछ options मेरे पास available है, अब वो options देखना पढ़ेंगी, क्योंकि इस ताइब मेरे जेन में नहीं है, मुझे x path के tutorial से जाना पढ़ेगा, syntax, और यहाद कोई option देखना नहीं हारे, yes, मुझे यहाँ पर कोई option नजर नहीं आ रहे हैं, अगर मैं sort पर जाता हूँ, artist, यहाँ पर भी option अविलिबल नहीं है, चलें इसको google कर लेते हैं, yes, excellent, अब यहीं पर मुझे सारी की सारी information मिल गई है, अब जो मैं sort पर यूज कर रहा हूँ, उसमें कुछ और attributes आ सकते हैं, select expression, expression मैं already use कर रहा हूँ, उसमें language का code भी आ सकता है, उसमें data की type भी आ सकती है, उसके बाद data का order भी आप change कर सकते हैं, ascending भी कर सकते हैं, descending भी कर सकते हैं, तो जो order वाला part है, अब मैं वो वाला attribute यूज कर लेता हूँ, वापस आते हैं, यहां पर मैं लिखता हूँ, order, जो already data display हो रहा है हमारे पास, वो ascending order भी हो रहा है, descending, अगर इसको मैं ब्राउजर में display कर रहाता हूँ, तो 44 उपर आ जएगा, यह देखे, 44 आ गया, उसके बाद 3 आया, फिर 2 आया, फिर 1 आया, और अगली रोज भी उसके इस data के accordingly sort हो गई है, अगर आप कहते हैं, मैंने ID को sort नहीं करना, मैं फिर्स नेम को sort करना है, तो फिर्स नेम को भी sort किया जा सकता है, बहुत असान है, उसके लिए, जो यह select वला पार्ट है, मुझे यहां पे फिर्स नेम लिखना पड़ेगा, नहीं कि F name, अब यह F name की base पर order करेगा, sort कर देगा, refresh, यह देखें, sorting इसमें इसरा से काम करती है, sorting के बाद हमारे पास कुछ conditional control भी विलिबल है, जैसी यह F है, जो if अला case है, अगर आप इसको check करते हैं, तो इसमें आप कुछ specific data display करवा सकते हैं, इसमें जो condition लिखी जाती है, वो कुछ इसरा से लिखी जा सकती है, price, इसमें का मतलब क्या होता है, जो यह पूरे का पूरा पार्ट है, यह HTML entity है, इसका मतलब होता है greater than design, और यह जो पूरी यह पूरी line लिखी वी है, जो इतना पार्ट, जो expression लिखी वी है, इसका मतलब है, price greater than 10, इसका यह मतलब है, तो मेरे पास तो यहां पे XML आ रही है, इसमें कोई भी numeric data नहीं आ रहा है, तो मैं चाहूँगा कि मैं XML file कोई दूसरी यूज़ करना हूँ, उसके लिए, क्योंकि अगर मैं type करूँगा तो उसमें time अचा कासल लगए, तो मैं यहां से, इनकी जो अपनी website है, मैं यहीं से data उठा लेता हूँ, heximl, tree, यहां वे file की, उसका size का पे बढ़ाता, मैं चारों के वे बड़े size की file यूज़ करूँ, attribute, उसके बाद name space, उसके बाद xslt, I guess xslt में आएगा वो part, nice में भी नहीं आया, चलेंगे यूज़ कर लेते हैं, bookstore, उपर वाला part वैसे का वैसी रहेगा, मैं इसको just यहां पर paste कर देंगा, इस टाइम पर जो root element है वो bookstore है, अब इसके elements को target करते हैं, तो सबसे बाहर bookstore आ रहा है, bookstore के बाद अंदर book आ रहा है, और उसके बाद पर title है, author है, year है, price है, और book है, देखता हूँ कर इस related, यहां पर, access alt भी आ रही है, बलकि मैं access alt की पूरी की पूरी example कॉपी कर लेता हूँ, ज़्यादा बिते रहेगा, yes, access alt की मैं पूरी की पूरी example कॉपी कर लेता हूँ, चले ऐसी continue करते हैं, जो मैं काम कर रहा था रहा हूँ, चले इसको ऐसी continue करते हैं, अज सबसे पहले title है, author है, year है, और उसके बाद price है, category भी है, category, title, author, year, और उसके बाद, प्राइस है, यहाँ पर category आजएगा, category के बाद आगे, title, title के बाद, author, author के बाद, year, इस line को copy करके paste कर देता हो, और price आजएगी, price, उसके बाद जो यह expression है, path expression, इसको भी change करना होगा, सबसे पहले book store है, उसके बाद book है, और फिर नीचे title हो राते हैं, इसको भी change करना पड़ेगा, तो यहाँ पर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ, यानि, for example, मैं यहाँ पर category लख देता हूँ, category की base मैं sort कर रहा हूँ, order, ascending कर देता हूँ, descending नी, ascending, refresh, और यह मेरे पस data आगया, अब यह देखें data यहाँ पर change है, तो मैं यहाँ पर conditional काम भी कर सकता हूँ, for example, मैं चाहता हूँ कि मेरे पास जो prices less than 30 आ रही हैं, मैं जब वह इडिस्प्ले कर रहा हूँ, तो मैं कैसे कर रहा सकता हूँ, अब conditional काम कर लेते हैं, conditional काम के लिए, यहाँ पर मैं object tag लिखता हूँ, XSL, if, test, if price, add the rate, L, T, L stands for less, T stands for than, 30, इसका मतलब यह है कि अगर price less than 30 है तो उसको डिस्प्ले कर रहा हूँ, if statement को मैं यहाँ पर end कर दिया, अगर मैं page refresh करता हूँ, तो यह देखे, सिर्फ 20 ना यहाँ आ रहा है, कि मैं less than 30 वहाँ पर लिखा हूँ था, और यहाँ मैं less than or equal to 30 लिखता हूँ, तो फिर देखे 30 भी आ गया, यहाँ पर syntax थोड़ा सा आपको मतलब लग सकते है, syntax देखे आप थोड़ा सकते हैं, लेकिन घबराने की ज़रूद नहीं है, आप जैसे इसे practice करेंगे आपको idea हो जाएगा, यह part अगर मैं remove करता हूँ तो इसका मतलब है यह वाला sign, लेकिन directly यह वाला sign में यहाँ पर लिख नहीं सकता, problem आएगी, तो मैंने उसके जगा पर HTML की entity यूज़ कर लिए, इसका मतलब है less than और equal to 30, refresh और यह data आपके सामने आगया, अब यह जो मैंने if वाली condition लगाई थी मेरे पास इसका else वाला part नहीं है, तो अगर आप चाते हैं कि आप if और else यह दोनों parts को use करें, तो वो control भी available है, उसका नाम है choose, हमें choose करना बड़ता है, चूस के नाम से एक block होगा और उसके अंदर एक when के नाम से block होगा फिर otherwise के नाम से, when जो है वो बिलकुल if की तरह काम करता है, और otherwise else की तरह काम करता है, अब इसके तरफ आते हैं, मैं इस line को, इस line से उपर आता हूँ, यहां पर लिखता हूँ, choose, choose का opening tag आ गया, as it is जैसे यहां पर लिखा हुआ है, और उसके बाद closing tag आ देगा, if के बाद, और choose के बाद जो यह if statement वाला part है, मैं इसको change कर रहा हूँ, when, यहां पर लिखा हूँ, when, expression को test किया जा रहा है, तो यह same expression मैं use कर रहा हूँ जो मैंने पहले use की थी, अगर तो price less than or equal to 30, अगर तो यह condition true हो जाती है, तो if only condition true हो जाएगी, जैसे normally programming में होता है, और यहां पर corresponding इसका closing tag है, when मैं बाद आ देगा, उससे जो निचला part है, xsl, otherwise आएगा, otherwise, यह otherwise वाला part आ गया, यहां पर मैं कोई div tag use कर लेता हूँ, यहां मैं कोई paragraph tag use कर लेता हूँ, यहां मैं हो यह आीझ यह», खरयूँ, कि और अगर मैं वापस आता हूँ इसको रिफ्रेश करता हूँ तो नो डेटा मैश वेडियोर क्राइडियरिया अब देखिए यहां पर प्रॉब्लम आ रही है प्रॉब्लम कैसे आ रही है मैं लूप यूज़ कर रहा हूँ जब लूप चला तो जिसके पहला वाल रिकॉर्ड था वो मैश नहीं किया जो दूसरा रिकॉर्ड था वो भी मैश नहीं किया और अगर मैं आता हूँ इस यगह पर तो यहां पर देखते हैं मारे पास इंफुम्विशन कितनी आ रही है असल में चार जगों पर information आ रही है एक ये है एक ये है उसके बाद एक ये है और उसके बाद एक ये information आ रही है तो जो सबसे उपर information आ रही है वो 30 है जो उसके बाद आ रही है वो 29 है 29.99 और उसके बाद फिर जो दो information है 39 और 49 जब वो match नहीं की है तो जो इस स्टेट्मेंट थी इसमें जो वाला पाट था जो यह वन वाला पाट था वो फॉल्स हो गया वो फॉल्स किस-किस नंबर के लिए हुआ जो कि बैल्यू ग्रेटर दें 30 थी उनकी वज़ा से यह मैसेज डिस्प्रेय हो गया तो हम यह भी देख सकते हैं इजली हम लोग्कोफ फॉल्स वाला की काम एक्सल्टा की मतद से कर सकते तो इस लीए गता है कि एक्सल्टी ज्यादा पाफिर Прोड़े कंपरेटरिबली अगर इसको सी-इसके साथ ना तो कंपेर्टरिबली ज्यादा नहीось सा क्ट्रॉल हमारे पास अब मैं इस सारे के सारे पार्ट को रिमूव कर देता हूँ रिफ्रेश पेज को ने रिफ्रेश किया और देखे में बस डेटा फिर से वही आ गया जो रिक्वाइट था अब देखें नेक्स्ट क्या है नेक्स्ट है अप्लाए अप्लाई टैंप्लेट अप्लाई टैंप्लेट अप्लाई टैंप्लेट पर बीसिकली होता क्या है और यहां पर टैंपरिट बनाया जा रहा है इसका नम आर्टिस्ट है एक टेंप्लेट बनाया जारहे टाइटिल के नाम से और टेंप्लेट मैच सीडी जो सीडी वाला पार्ट है उसको मैच किया जारहा है अब इसकी जो कॉरिस्पॉंडिंग इसका इतना ज्यादा आइडिया नहीं है लेकिन इसको देखने कोशिश करते हैं इसको कैसे चीफिया जा सकता है इसको कैसे चीफिया जा सकता है इसको मैं यह लूपल अपार्ट भी हटा देता हूं लूपल अपार्ट हटा देने के बाद मैं नहीं चाहिए कुछ टेंप्लेट सनाता हूं एक्सेसेल और एक्सेसेल के बाद यहां पर मैं लिखता हूं टेंप्लेट मैच किसको मैच करना है टेंप्लेट और यहां में जो वेल्यू आ रही है असल में उसको मैं उसको मैं मैच कर देता हूं टाइटल के साथ और जो टाइटल के साथ यहां पर वेल्यू आ रही है उसको मैं डिस्प्ले भी करवा देता हूं उसको मैं पैराग्राफ में लिख देता हूं for example और paragraph में लिखने के बाद, अब उसको डिस्पले भी करवाना है, डिस्पले कैसे करोंगा, xsl, value of, उसके बाद select, तो मैं current value को select करना जाँ रहा हूं, यानि कि यहां पर मैंने column select किया हूँ, उसकी value को select करना जाँ रहा हूं, तो मैं यहाँ पर dot operator लिखतूँगा, यहीं full stop लिखतूँगा, इसकी वज़ाए से मेरे पास title की value आ जाएगी, copy करके इसको paste कर लेता हूँ, अब जो मैं next यहाँ पर template बना रहा हूँ, वो किसका बना रहा हूँ, author का, यहाँ पर author की value आ जाएगी, अब इनको apply भी करना है, apply templates, apply करने के लिए, मैं यहाँ पर लिखता हूँ, एक्सेसल, अब टेंप्लिट, match, और इस तफ़ा मैंने किसको match करना है, मैंने title को देख लिए है, अब मैं book को match कर रहा हूँ, मैं इस level पर आ रहा हूँ, सबसे पहले मैं अंदर वाले level पर था, अब मैं यह बाहर वाले level पर आ रहा हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ book, यहाँ पर template आ जाएगा, xsl, apply templates, अप्लाइट टेम्प्लेट्स, मैं select करना हूँ, template, कौन से template में select कर रहा हूँ, title के नाम से, title, और जो मैंने दूसरा बनाया था, वो मैंने author के नाम से बनाया था, इसको भी copy कर लेता हूँ, पेस्ट, author, अब इसके बाद, मैं यह template को apply कर लेता हूँ, अपने बास, चुछ, यह HTML वाला part है, इसके इंदर आग अप्लाए करता हूँ, इसको रिभूफ कर देता हूँ, XSL, apply templates, match, apply templates, XSL, उपर तो template आएगा, यहां पर template आएगा, परकि template ही आएगा, template तो मैं already यह बना चुका हूँ, तो, apply templates आएगा यहां पर, यह इस line की ज़रुद नहीं, इसको बज़े remove करना पड़ेगा, इसको बज़े रिमूफ, इसको बज़े रिमूफ, apply templates, यही opening टे आएगा और यही closing टे आएगा, अगर इसको ब्रावजर में देखते हैं, refresh, यह देखे, जो data मैंने select किया वा था, मुझे इस तरह से नदर आ गया, ओके तो यह basically access lt वाला part था, अब पार्ट नंबर 4 होगा, उसमें most probably मैं dtt को discuss करूगा, तो तब तक के लिए जाज़त, अलाथिस.